नमस्कार, मैं हूं डॉक्टर रूपाली Jain और आयुर्वेद फॉर एवरीवन में आपका स्वागत है। आज के वीडियो में हम देखेंगे कि अर्जुन क्षीरपाक यानी अर्जुन की छाल से बना औषधि दूध घर पर कैसे बनाएं। इसे आप अर्जुन की चाय भी कह सकते हैं। बहुत ही आसानी से आप इसे बना सकते हैं। अर्जुन एक बहुत ही गुणकारी औषधि वनस्पति है। इसके बहुत सारे फायदे हैं। हमने पहले भी इस पर एक डिटेल वीडियो बनाया है। वीडियो की लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, तो आप इसे देख सकते हैं। अगर आपको हृदय से संबंधित कोई बीमारी है या फिर हृदय की मांसपेशियों में कमज़ोरी है, दर्द रहता है, या अगर आपको हाइपरटेंशन है यानी जैसे ब्लड प्रेशर आपका ज़्यादा रहता है, दवाई लेने के बावजूद भी बीपी कंट्रोल में नहीं रहता, या फिर आप ये चाहते हैं कि आपका हृदय हमेशा स्वस्थ, हमेशा निरोगी रहे, तो ये वीडियो आपके लिए है। इसके साथ ही जिनको त्वचा से संबंधित या फिर खून से संबंधित कोई बीमारी है तो उन्हें भी इस वीडियो में बताए गए अर्जुन क्षीरपाक का फ़ायदा ज़रूर मिलेगा, क्योंकि यह रक्त शुद्धिकर भी है। अर्जुन क्षीरपाक बनाने के लिए घटक द्रव्य या सामग्री क्या चाहिए, इसे बनाने की शास्त्रोक्त विधि क्या है, अर्जुन छाल के गुणधर्म, औषधि उपयोग, अर्जुन क्षीरपाक की मात्रा यानी डोज, इसे कब सेवन करना है, इन सब के बारे में पूरी जानकारी इस वीडियो में लेंगे। तो पूरी जानकारी के लिए वीडियो आखिर तक ज़रूर देखिए। अर्जुन क्षीरपाक बनाने के लिए हमें चाहिए अर्जुन की छाल का भरड़ 10 ग्राम, दूध 80 ml और पानी 320 ml। आप इसे आधी क्वांटिटी में भी बना सकते हैं, यानी भरड़ 5 ग्राम, दूध 40 ml और पानी 160 ml। बस इस बात का ध्यान रखें कि भरड़, दूध और पानी का जो प्रमाण है वो 1 भाग, 8 भाग और 32 भाग रहे, यानी भरड़ के 8 गुना दूध लेना है और दूध के 4 गुना पानी लेना है। क्षीरपाक बनाने के लिए हमें चाहिए एक बड़ा बर्तन, छलनी और चम्मच। आपको अर्जुन की छाल का भरड़ और चूर्ण दोनों आसानी से मिल सकते हैं। इसमें से हमें भरड़ का ही इस्तेमाल करना है। भरड़ यानी Arjuna Bark का कोर्स ग्राउंड पाउडर, अर्जुन चूर्ण यानी बारीक पिसे हुए पाउडर का इस्तेमाल नहीं करना है। अगर आपको भरड़ नहीं मिलता तो ही आप फिर चूर्ण का इस्तेमाल कर सकते हैं। दूध को हमेशा पहले अच्छे से गर्म करने के बाद ही इस्तेमाल करें। चलिए अब देखते हैं कि अर्जुन क्षीरपाक यानी अर्जुन की छाल का औषधि सिद्ध दूध शास्त्रोक्त विधि से कैसे बनाएं। इसके लिए हम 10 ग्राम अर्जुन छाल का भरड़ ले रहे हैं। 10 ग्राम यानी 2 छोटे चम्मच भरकर भरड़ आप ले सकते हैं। एक बड़े बर्तन में 80 ml दूध डालेंगे। दूध पहले गर्म करके लिया है। बर्तन आप मिट्टी का, स्टील का इस्तेमाल कर सकते हैं। अब इसमें हम अर्जुन छाल का भरड़ डालेंगे। इसे अच्छी तरह हम मिक्स करेंगे। गैस की जो फ्लेम है वो मीडियम या स्लो रखेंगे।
छोटे चम्मच से दूध की लेवल हम चेक करेंगे क्योंकि हमें बाद में सिर्फ दूध को बचाना है। जितना दूध हमने लिया है उतना ही मिश्रण उबालने के बाद उस दूध को हमें बाकी रखना है। अब हमें इसमें 320 ml पानी डालना है। 1 भाग भरड़, 8 भाग दूध और 32 भाग पानी डालना है, यानी दूध के 4 गुना पानी डालना है। मिश्रण को अच्छी तरह से स्लो या मीडियम फ्लेम पर उबालना है। इसे लगातार चम्मच से मिक्स करते रहना है। संस्कृत में अर्जुन के बहुत सारे अलग अलग पर्यायी नाम हैं। भाव प्रकाश इस ग्रंथ में इसके औषधि गुणधर्म, इसके उपयोग यानी इसके फायदे क्या क्या है, इसे बहुत ही विस्तार से बताया गया है। अर्जुन का रस कषाय यानी कसेला है। यह ठंडे स्वभाव का है, प्रभाव से हृदय है, यानी हृदय के लिए, हार्ट के लिए ये बहुत अच्छा है। शरीर में बढ़े हुए कफ और पित्त को कम करता है। अर्जुन के बहुत सारे अलग अलग औषधि कल्प है, तो इसे अलग अलग तरीके से सेवन किया जा सकता है। अर्जुन क्षीरपाक बनाते समय उबालने की इस प्रक्रिया में अर्जुन छाल के औषधि गुणधर्म इस दूध में उतरेंगे और यह दूध औषधि बनेगा। देखिए, यह मिश्रण गाढ़ा बनता जा रहा है। सिर्फ दूध बाकी रहने तक हमें इसे उबालना है। इसका रंग भी बहुत ही सुंदर आता है। हम फिर से इसकी लेवल को चेक करेंगे। जितना दूध हमने पहले लिया था उतना ही बचा है, यानी हमारा अर्जुन क्षीरपाक बनके तैयार है। अब हम गैस बंद कर देंगे और इस मिश्रण को छान लेंगे। इसमें से दूध को अच्छी तरह निचोड़ लेना है ताकि हमें क्षीरपाक की पूरी मात्रा मिल सके। तो इस तरह से अर्जुन क्षीरपाक या अर्जुन से सिद्ध औषधि दूध तैयार है। अर्जुन क्षीरपाक को आप 20 से 40 ml की मात्रा में दिन में 1 से 2 बार ले सकते हैं या अपने चिकित्सक की सलाह से इसकी मात्रा निश्चित कर सकते हैं। उम्र के अनुसार, प्रकृति के अनुसार, बीमारी के अनुसार इसका डोज यानी इसकी मात्रा अलग अलग हो सकती है। इसे खाली पेट या भोजन के कम से कम 1 से 1.5 घंटा पहले लें। जब इसे खाली पेट यानी फास्टिंग कंडीशन में लिया जाता है तो इसका एब्सॉर्प्शन भी फास्ट होता है, यानी इसका जो असर है वो जल्दी मिलता है। अर्जुन क्षीरपाक को हमेशा फ्रेश बना के लीजिए। अगर आपको इसे फ्रेश बनाना पॉसिबल नहीं है और आप इसे रखना चाहते हैं बना के, तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा 4 से 5 घंटे आप रख सकते हैं, इससे ज़्यादा ना रखें।
और इसे फ्रिज में भी नहीं रखना है। अर्जुन क्षीरपाक परिवार के सभी लोग ले सकते हैं और हृदय के साथ साथ शरीर को भी स्वस्थ बनाए रख सकते हैं।
अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक और शेयर कीजिए और अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब भी ज़रूर कीजिए। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में। आयुर्वेद को अपनाइए, स्वस्थ रहिए। नमस्कार।